तुम्हें आराम करना चाहिए को इंग्लिश में क्या कहते हैं और ऐसे ही कुछ और सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। तुम्हें आराम करना चाहिए या आपको आराम करना चाहिए के लिए इंग्लिश में आप कह सकते हैं you should rest या you should take a break या you should take some rest. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि यह एक लंबा सप्ताह रहा, आपको सप्ताहांत पर आराम करना चाहिए, तो आप कह सकते हैं it's been a long week, you should rest on the weekend. It's been a long week, you should rest on the weekend. या अगर आप ये कहना चाहें कि लंबी यात्रा के बाद आपको कोई भी काम शुरू करने से पहले आराम करना चाहिए, तो आप कह सकते हैं after the long journey you should rest before starting any work. After the long journey you should rest before starting any work. या अगर आप ये कहना चाहें कि यदि आप अस्वस्थ महसूस कर रहे हैं तो आपको आराम करना चाहिए और अपना ख्याल रखना चाहिए, तो आप कह सकते हैं if you are feeling unwell you should rest and take care of yourself. या अगर आप ये कहना चाहें कि कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले आपको आराम करना चाहिए, तो आप कह सकते हैं before starting a new project you should rest या you should take a break.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।